अस्सलाम वालेकुम जी। तो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपका जो इस्लामिक स्टडीज़ का इस्लामियात लाजमी का पेपर बहुत बहुत शानदार हुआ होगा और अब आप आगे बढ़ें उर्दू के पेपर की तरफ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वीडियो के बाद आ, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप गेस्ट पेपर्स की भी वीडियो देखेंगे, स्कीम स्टडी की भी वीडियो देखेंगे उर्दू पेपर के हवाले से, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन, गज़ल, एप्लीकेशन, दरख्वास्त, मुकालमा, कौन कौन से आपके पेपर में सेट हो सकते हैं, कौन कौन से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हर चीज़ का गेस पेपर इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप देखेंगे। अभी हम सबसे पहले पास पेपर डिस्कस करने लगे हैं। पास पेपर आपके साथ मैं पिछले चार सालों के जो पास पेपर्स हैं वो डिस्कस करूँगा, ठीक है, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि कौन कौन से चैप्टर्स, कौन कौन से क्वेश्चंस, कैसे जनाबे वाला ज़रबुल मिसलें जो होती हैं वो आती हैं पेपर में, कौन कौन सी गज़लें इंपॉर्टेंट हैं, कौन कौन सी मारूजी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्टिव पेपर, इसके साथ ही इसका ऑब्जेक्टिव पेपर, वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ फुली ऑफिशियली जो सॉल्व्ड होता है, आंसर कीज़ होती हैं उसके मुताबिक सॉल्व किया होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सब्जेक्टिव। इसके साथ साथ हम जो पेपर पैटर्न है वो भी देख लेते हैं। हिस्सा जो इंशाइया होता है आपका उर्दू का वो साठ नंबर का होता है। उसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है वो वो होता है गज़ल की गज़ल के अशार की तशरीह कीजिए। तीन अशार हिस्सा नज़म और दो हिस्सा गज़ल से, ठीक है जी। तीन आप हिस्सा नज़म से करेंगे और दो हिस्सा गज़ल से करेंगे। आप देख लें, अफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी, घर घर के लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। तो ये जो <clears throat> हिस्सा नज़म है, चार अशार हिस्सा नज़म में से हैं और उसमें से तीन करने, एक ही आपको रिलैक्सेशन मिल रही है, और हिस्सा गज़ल में से तीन अशार दिए और उनमें से दो करने हैं और एक ही आपको रिलैक्सेशन मिल रही है। और इसके नंबर कितने होंगे? दस। ये समझें वीडियो आपका साबिका पास पेपर भी होगा सॉल्व्ड, और उसके साथ साथ जो स्कीम ऑफ स्टडी है, जो पैटर्न होता है बोर्ड का, वो भी आपके साथ डिस्कस होगा। दस नंबर इसके होते हैं जी। उसके बाद जो दूसरा हिस्सा, हिस्सा दोम स्टार्ट होता है, इसके भी दस नंबर होते हैं। दर्ज ज़ैल नसर पारों की तशरीह कीजिए, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी भी तहरीर कीजिए। ये दस नंबर के है, ये <clears throat> दो ही पैराग्राफ्स आएंगे और आपको दोनों ही करने होंगे, ठीक है जी, अलिफ और बेजुस। नेक्स्ट है जी जो चौथा क्वेश्चन है, कोई से पाँच सवालों के मुख्तसर जवाब दीजिए। ये जो आपके यूनिट्स हैं, चैप्टर्स हैं, आपके लेसन हैं, उनमें से क्वेश्चंस आते हैं। ये कितने हैं जी? आठ क्वेश्चंस हैं और इनमें से आपको पाँच करने होंगे। पाँच multiply by two is equal to ten, ठीक है। ये दस नंबर के क्वेश्चंस होंगे। देख लें क्वेश्चन कौन कौन से हैं। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन थी? ड्रामा आराम सुकून से हमें क्या सबक मिलता है? देहाती लड़की कहानी सुनकर सलीम यहाँ पर क्या असर हुआ? किसी न किसी बात की फ़िक्र कोशिश मसरूफ़ रहना क्यों लाजिम है? एनीवेज ये आपके क्वेश्चन हैं, ठीक है जी। उसके बाद जो 2021 के पेपर में सबक का खुलासा आया था वो कौन सा था? एक सबक का खुलासा लिखना होता है और उसके पाँच नंबर होते हैं, हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क़दर अयाज़। ठीक है जी। उसके बाद छठा क्वेश्चन है, किताब में दी गई नज़्म का मरकज़ी ख्याल या खुलासा लिखें और शायर का नाम भी तहरीर कीजिए। नज़्म कौन सी है? नात है। ठीक है जी। तो <clears throat> नात वेरी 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 इंपॉर्टेंट, जो टेंथ क्लास थी उसमें भी बाज़ बोर्ड्स में नात का जो खुलासा था वो दिया गया था। ठीक है, तो नात बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे तरीके से कर लें। एनीवेज, आपने गेस पेपर जो है इस वीडियो के बाद मेरे यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाएगी, वो आपने अच्छे तरीके से देखनी है। ठीक है जी। और इसके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी वीडियो लेक्चर के अंदर हम जो इसी 2021 की ऑब्जेक्टिव सॉल्व्ड है वो भी अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करेंगे। सातवां जो क्वेश्चन होता है आ, इसमें आप क्या करते हैं, ख़त लिखते हैं या क्या लिखते हैं, एप्लीकेशन लिखते हैं। ठीक है जी। और इसके दस नंबर होते हैं। ख़त कौन से जी? अपने नाराज़ दोस्त या सहेली के नाम ख़त लिखिए जिसमें उसे मनाने की कोशिश की गई हो, या अपने स्कूल के हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस साहबा के नाम बीमारी की दरख्वास्त लिखें। तो ये एप्लीकेशन भी इंपॉर्टेंट है और ये जो लेटर है, ख़त है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके दस नंबर होते हैं। ठीक है जी। उसके बाद आठवां क्वेश्चन है, झूठ की सज़ा के उन्वानात पर एक कहानी तहरीर कीजिए या मरीज़ और डॉक्टर के दरमियान मुकालमा तहरीर कीजिए। कहानी, ठीक है, मॉरल जो स्टोरी होती है या फिर एक डायलॉग जो होता है, मुकालमा होता है, इनमें से एक चीज़ करनी होती है और इसके पाँच नंबर होते हैं। ठीक है जी। उसके बाद दर्ज ज़ैल जुमलों की दुरुस्ती कीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन होता है ये, इसके पाँच नंबर होते हैं और पाँच ही स्टेटमेंट्स दी गई होती हैं और उनमें से आपको पाँच ही करनी होती है। ठीक है। तबीयत ने चाहा तो चला जाऊँगा, उसामा ने बच्चों को उसकी माँ को दे दिया, वगैरह वगैरह। ये जुमले अच्छे तरीके से आपने प्रिपेयर कर लेने, इनके जो दुरुस्त जुमले हैं आप अपनी गाइड बुक से देख लें। ठीक है, जो नोट्स असातिज़ा ने प्रोवाइड किए हैं वो देख लें। ठीक है जी। नेक्स्ट, या दर्ज ज़ैल दर्ज जुमलों की तकमील कीजिए, या आप जुमलों की दुरुस्ती करते हैं या जुमलों की तकमील करते हैं। उल्टे बांस जितनी चादर देखिए, चोर की दाढ़ी में तिनका, हम भी हैं पांचों, कम खा, कम ख्वाब में क्या है ये। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स, हम जो ऑब्जेक्टिव पेपर है 2021 का उर्दू लाज़मी का, वो सॉल्व जो है वो आपके साथ शेयर करने, आपने अच्छे तरीके से देखना है। ठीक है जी। तो ऑब्जेक्टिव देखते हैं जी क्या है। पहला जो क्वेश्चन है वो है सबक आराम व सुकून में मुलाजिम का नाम क्या था? तो मुलाजिम का नाम था लल्लू। क्या? लल्लू। आ, तो नेक्स्ट है जी, हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक़्त नबूवत का साल था। तो नबूवत का कौन सा साल था? तेरहवां साल था। ठीक है, तिरपन साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक थी जब आपने क्या की, हिजरत की। ठीक है जी।
कौम की बेहतर बेहतरी की तवक्को की जा सकती है, MCQs नंबर तीन, तो इसका दुरुस्त जवाब है काहली छोड़कर, काहली दुरुस्त जवाब है, ये है। आगे कर्नैलों को रहायश के लिए बंगले मिलते हैं, कर्नलों को, असल में कर, कर्नल होता है तो कर्नैल, ठीक है, तो कुछ भी आप कह सकते हैं, तो बंगले मिलते हैं जी कौन से? सी क्लास, कौन से? सी क्लास। आगे है जी क्वेश्चन नंबर फाइव, तालिब इल्म ने लॉ क्लास का कोर्स पूरा किया या इम्तिहान पूरा किया, किस में? दो साल में, ए जवाब दुरुस्त है, ठीक है जी। उसके बाद है डॉक्टर के मुताबिक मियाँ को बीमारी थी, आराम व सुकून जो है सबक उसमें से आया हुआ है, थकान और हरारत की। डियर स्टूडेंट्स, ये सॉल्व जो आ, आ, पेपर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए, क्योंकि जो पिछले पाँच साल के पेपर होते हैं ना, आ, वो अगर आप सब्जेक्टिव तैयार कर लें प्लस ऑब्जेक्टिव तैयार कर लें तो आप 80 प्लस मार्क्स इजीली ले सकते हैं, क्योंकि पाँच साल जो पेपर होते हैं उन्हीं में से जो क्वेश्चन होते हैं इंपॉर्टेंट वो आपके पेपर में सेट होते हैं, ठीक है जी। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये बाकी वीडियोज़ भी आप देखें क्वेश्चन प्रीवियस पेपर्स की मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर यके बाद दीगरे मैं अपलोड कर दे, आ, कर रहा हूँ, आप देखें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। आपके पास दो दिन का टाइम है। गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना सॉरी सातवां MCQ है, बंदे पर इम्तिहान का असर नहीं था, किसका जी? रत्ती बराबर, जो दुरुस्त जवाब है वो है रत्ती बराबर, ठीक है जी। आठवां MCQ है गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, ये ग्राम ग्रामर है, ठीक है जी। और आप कह सकते हैं जी, तो उसे हम क्या कहते हैं जिसमें तखल्लुस, तो उसे कहते हैं मक्ता। अगर गज़ल या नज़म के आखिरी शेर के अंदर शायर अपना जो लक़ब है वो इस्तेमाल करे तो उसे मक्ता कहते हैं, ठीक है, मक्ता। नेक्स्ट है जी नौ नंबर MCQs, नज़्म हम हमद में अल्लाह का बंदा मगन रहता है, किस में? कमली में, किस में? कमली में, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी टेन नंबर MCQ, नज़्म नात में शायर के दिल में हसरत और आरज़ू है, किस की? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर जीने मरने की। सी जवाब दुरुस्त है, ठीक है जी। लफ्ज़ इत्तिफाक का मुतज़ाद है, इत्तिफाक इत्तिहाद जिसे कहते हैं, नफाक, क्या नफाक? नफाक का मतलब होता है फूट पड़ जाना, जुदा हो जाना, अलहदा अलहदा हो जाना, बिखर जाना, तितर बितर हो जाना, ठीक है जी। इत्तिफाक नफाक, ये उलट है इसका, ठीक है, एंटोनिम जिसे आप इंग्लिश में बोलते हैं। मुलाजिम की मुअन्नस है, मुलाजिम की मुअन्नस क्या है? मुलाजमा, भी जवाब दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी मशगला की जमा है, सी जवाब दुरुस्त है, मशागिल, क्या? मशागिल। नेक्स्ट है जी लफ्ज़ आर्जी का मुतज़ाद है, आर्जी का मुतज़ाद है मुस्तकिल, आर्जी थोड़े वक्त के लिए और मुस्तकिल हमेशा के लिए, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी झनकारों का वाहिद है, झनकार जी। तो डियर स्टूडेंट्स ये था आज की हमारी वीडियो का जो मौजू था वो क्या था? उर्दू का 2021 में होने वाला सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव पेपर। जो ऑब्जेक्टिव है वो अल्हम्दुलिल्लाह फुली सॉल्व्ड है। ये शेयर करने का सिर्फ यही मकसद है, ये वीडियो लेक्चर देने का ये मकसद है ताकि आपके इन दो दिनों के अंदर अंदर बहुत अच्छी तैयारी हो जाए। वो तैयारी कैसे होगी? ये जो पाँच साल के मैं पेपर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो मेरे यूट्यूब चैनल पर वीडियो मौजूद हैं, आप इन्हें देखें अच्छे तरीके से, ग्रामर के क्वेश्चन देखें, खुलासे देखें, एप्लीकेशन देखें, लेटर्स देखें, जुमलों की दुरुस्ती देखें, शॉर्ट क्वेश्चन देखें, ठीक है, और नसर पारे देखें, आप इन्हें तैयार कर लें। और मेरे गेस पेपर को भी आपने फॉलो करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ 80 प्लस से लेकर 90 प्लस तक इजीली मार्क्स ले लेंगे। आपका बहुत शुक्रिया, thanks for watching this video. आखिर में बस यही कहूँगा कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से फ़ौरन से पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले तमाम वीडियो लेक्चर्स के नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुँच जाएँ। अल्लाह आपको कामयाबियों से नवाजे। अल्लाह हाफिज़।